TOPPERS CLUB IAS ACADEMY में सभी छात्र छात्राओं का स्वागत है। पीसीएस की जो मुख्य परीक्षा है और उसका जो फिफ्थ पेपर है, उसका जो पहला जो पॉइंट है वो है उत्तर प्रदेश का इतिहास, सभ्यता, संस्कृति और प्राचीन नगर। यहाँ से एक प्रश्न बनेगा और यहाँ पर एक जो उसमें प्राचीन नगर वाला जो सेक्शन दे रखा है, तो मैंने 30 नगरों को सेलेक्ट किया है। इनके वीडियो को एक बार सरसरी तौर पे देख लीजिएगा। इसमें वो फैक्ट डाले हैं जो अन्य सोर्स या जो दुर्लभ सोर्स है, मैंने आर्कियोलॉजी साइट से या से इसको सबमिट किया हुआ है। अगर इनको आप अपने उत्तर में शामिल करेंगे तो आपको फुल में से फुल भी नंबर दे सकता है, नहीं तो अधिकतम तो नंबर देगा ही देगा। चलिए बात कर लेते हैं पहले नगर की। लेकिन अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो हम आपके लिए मेहनत कर रहे हैं, तो आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कंटेंट अच्छा लगता है तो अपने मित्रों को भेज दीजिएगा, ठीक है। और अगर कोई भी दिक्कत आती है या कोई ऐसा पॉइंट है जो आपको लग रहा है कि यहाँ आपके लिए कंटेंट की कमी है, तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के दे दीजिएगा, मैं उस पर वीडियो बना दूंगा। अब जो पहला जो नगर है हस्तिनापुर है, ठीक है, पहला है हस्तिनापुर। देखिए मैं बार बार क्यों कह रहा हूँ, अभी आपने जब 2019 का जो पेपर देखा होगा और 2019 के पेपर में प्रश्न आया था कि प्राचीन भारत में प्रयागराज के सांस्कृतिक महत्व का वर्णन कीजिए, यानी तब प्रयागराज को पूछा गया था और उसके कल्चरल पार्ट को, यानी सांस्कृतिक जो महत्व है उसको पूछा गया। इस तरह से उत्तर प्रदेश में बहुत सी साइट हैं या उनका अपना सांस्कृतिक महत्व है, तो इस दृष्टि से, हिस्ट्री की दृष्टि से और ये आपको जियोग्राफी की दृष्टि से ये कहीं भी प्रश्न आपसे पूछ सकता है, ठीक है। बात करते हैं हस्तिनापुर की है, तो हस्तिनापुर जो है वो है कहाँ पर? देखिए ये मेरठ ज़िले में, और ये जो प्राचीन गंगा धारा के जो गंगा धारा थी उस पर ये तटवर्ती था, ठीक है। अब तो ये धारा दूर है वहाँ से। और जो महाभारत काव्य में जो कौरव हैं, जो उनकी जो राजधानी है वो हस्तिनापुर ही थी। अब देखिए यहाँ पर आपको पेपर में उत्तर लिखते समय कुछ बहुत महत्वपूर्ण बिंदुओं को रखना है। जैसे आपका साहित्यिक विवरण है, तो साहित्यिक विवरण में हम क्या-क्या ले सकते हैं, तो महाभारत में तो ये कौरवों की राजधानी थी। विष्णु पुराण का हम जिक्र कर सकते हैं कि गंगा में डूबने और राजा जो निच्छचु थे उन्होंने जब ये हस्तिनापुर जब बाढ़ आ गई थी इसमें गंगा में, तो ये डूब गया था, तो उन्होंने अपनी राजधानी कौशाम्बी परिवर्तित की थी, ठीक है। तो इसका आप उल्लेख कर सकते हैं। बौद्ध साहित्य और जैन साहित्य दोनों का उल्लेख कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि बौद्ध साहित्य ये कहते हैं कि सम्राट अशोक के पौत्र के द्वारा यहाँ पर स्तूप का निर्माण किया गया था, जबकि जैन साहित्य कहते हैं कि यहाँ पर जो उनके तीर्थंकर हैं, कौन कौन से तीर्थंकर हैं, सोलह में, सत्रह में और अठारह में, शांतिनाथ, कुंथुनाथ और अरण्यनाथ, ठीक है। इन तीनों का जो जन्म है वो हस्तिनापुर में माना गया है। तो ये आप एविडेंस उसमें डाल सकते हैं टू द पॉइंट रूम में। अब आर्कियोलॉजी एविडेंस की बात कर लें तो जो बीबी लाल थे उन्होंने 1950 से लेकर बावन तक यहाँ पर खुदाई की और यहाँ पर जो सिक्के मिले हैं वो मथुरा के दत्तवंशी शासक के मिले हैं, कुषाणों के भी सिक्के मिले हैं, ध्यान रखना कुषाणों के यहाँ पर स्वर्ण सिक्का मिला है और योद्धेयों के भी सिक्के यहाँ पर प्राप्त हुए हैं। तो आर्कियोलॉजी दृष्टि से यहाँ पर तीन लोगों के यहाँ पर सिक्के हमें दिखाई देते हैं, इसको आप लिख सकते हैं। साथ ही यहाँ पर जो गुप्तकालीन है वो करुणेश्वर मंदिर है, शुंगकालीन आपकी यहाँ पर स्त्री की मूर्ति प्राप्त हुई है। साथ ही यहाँ बल, अगर हम मिडावल हिस्ट्री की हम बात करें तो बलवन कालीन यहाँ पर सिक्का प्राप्त हुआ है और यहाँ पर मध्यकाल की ईंटें भी प्राप्त हुई हैं। ध्यान रखना, यानी हस्तिनापुर अपना मध्यकाल तक अपना भले एक पिछड़े दृष्टि से रहा हो, अस्तित्व बनाए रहा है। लेकिन जैसे ही हम गुलाम वंश के बाद देखते हैं तो वहाँ पर बस्ती हमें दिखाई नहीं देती है। ठीक है, तो ये बात ध्यान रखना है कि ये मिडाइवल हिस्ट्री यानी सल्तनत काल तक हस्तिनापुर की जो कल्चर है वो एक ग्रामीण सभ्यता के रूप में, ग्रामीण रूप में ये जरूर रही है। तो देखिए, ये मैंने आपको पॉइंट इसलिए बताया कि इन पॉइंटों को आप अपने प्रश्न में डाल करके अपने उत्तर को रिच कीजिए ताकि आपको अधिकतम नंबर मिल सके। अब यहाँ पर हम देख लेते हैं कि जो हस्तिनापुर जो नगर था वो महाभारत काल से मध्यकाल तक अपना अस्तित्व बनाए रखा। महाभारत काल में गंगा की बाढ़ के कारण इसका जो ह्रास है वो हमें देखने को मिलता है, जिसके कारण राजा निचछु ने कौशाम्बी में अपनी राजधानी परिवर्तन कर ली थी। बीबी लाल द्वारा यहाँ पर उत्खनन कार्य किए गए, तो यहाँ पर पांच चरण हमें देखने को मिलते हैं। देखिए, पहला चरण कौन सा है, वो है गैरिक, यहाँ से गेरुए मृदभांड मिलते हैं और यहाँ से ध्यान रखना गैरिक मृदभांड में भवन निर्माण का अभाव है, ये पॉइंट आपको जरूर अंडरलाइन करना है। जबकि चित्र दूसर में मृदभांड की चित्रकारी दिखाई देती है, कृषि, पशुपालन और लौह उपकरण दिखाई देते हैं। उत्तरी काली चमकीली में आपके पक्की ईंट और भवन निर्माण और अग्निकांड भी दिखाई देता है। ध्यान रखना, यहाँ पर जो नगरीकरण की जो वो लक्षण है, नगरीकरण के जो लक्षण हैं वो आपको उत्तरी काली चमकीले चरण में दिखाई देते हैं। और उत्तर एनवीपी संस्कृति में यहाँ ईंटों का बृहद प्रयोग हुआ और ये पूर्ण, ये नगरीकरण को पूर्ण प्राप्त हो चुका था, क्योंकि यहाँ पर आपकी नाली भी यहाँ पर प्राप्त हुई है। और शुंगकालीन में यहाँ पर स्त्री की मूर्ति प्राप्त हुई, योद्धों के सिक्के और ऋषभदेव की यहाँ पर प्रतिमा भी प्राप्त हुई है। तो इसका मतलब है यहाँ पर कल्चर की दृष्टि से देखा जाए तो हिंदू और जैन धर्म और बौद्ध धर्म का भी यहाँ पर साक्ष्य प्राप्त होता है। और सल्तनत काल में अब देखा जाए तो यहाँ बलबन का सिक्का जो मिला था और वहाँ पर मध्यकालीन मध्यकालीन ईंटें प्राप्त हुई थी। तो इस तरह से ये आप उसके बारे में लिख सकते हैं। साथ ही अहिछत्र की हम बात कर लेते हैं तो अहिछत्र दूसरा नगर है और ये आधुनिक पहचान इसकी बरेली के स्थित रामनगर से की जाती है। ये उत्तरी पंचाल की राजधानी थी। ध्यान रखिएगा, महाभारत में आपने सुना होगा कि गुरु द्रोण ने दक्षिणा में, गुरु दक्षिणा में पांडवों को लेके गए थे और पांडवों की सहायता से उन्होंने द्रुपद को पराजित किया था। तो ये जो पोर्शन था अहिछत्र ये पहले द्रुपद के पास था, जिसे द्रोण ने हरा करके जीत लिया था। ठीक है, द्रोण ने द्रुपद को पराजित कर दिया था, ये देखो। और सम्राट अशोक ने यहाँ पर स्तूप बनवाया था, ध्यान रखना। ये अहिछत्र इसीलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि यहाँ पर मौर्यकालीन स्तूप प्राप्त होता है। उत्खनन एवं आधुनिक स्रोतों से स्रोतों से पता चला है कि यहाँ पर 300 ईसा पूर्व बड़ी आबादी कच्चे मकानों में रहती थी। और यहाँ पर जो भट्टा है, जो आपने देखा होगा भट्टा जो होते हैं, ये आपको पहली शताब्दी ईसा पूर्व देखने को मिलते हैं। और 300 शताब्दी तीसरी सदी तक आते आते यहाँ पर बृहद रूप से पक्की ईंटों के मकान देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, और यहाँ के जो मकान वो कैसे कतारबद्ध हैं, यानी इंजीनियरिंग दृष्टि से ये बसे हुए हैं। और ये लगता है कि ये सिंधु घाटी सभ्यता से मिलती जुलती नगर संरचना थी। यहाँ से लोहे और तांबे के भी उपकरण प्राप्त हुए हैं। अब यहाँ पर है, अब इस यहाँ का जो एक शासक था वो था अच्युत। ठीक है, और अच्युत को जो गुप्त काल में जो समुद्रगुप्त थे, जिन्हें या भारत का नेपोलियन कहा जाता है, उन्होंने यहाँ के शासक को पराजित किया था। यानी आर्यावर्त के जो द्वितीय युद्ध में इन्होंने अच्युत को पराजित किया था। और इसका उल्लेख कहाँ से मिलता है? प्रयाग प्रशस्ति में मिलता है। जब ये कंटेंट डालेंगे तो आपका निश्चित रूप से एक अच्छा मानक उत्तर हो जाएगा। ठीक है, अब देखो गुप्तकालीन की बात करें मोहरों में तो अहिछत्र भुक्ति का उल्लेख ये मिलता है। और 100 ईस्वी से लेकर 350 ईस्वी के बीच यहाँ पर कीमती पत्थर और मृदभांड कला देखने को मिलती है। कुषाण काल में यहाँ पर विकसित नगर की भूमिका ये निभाता हुआ मतलब जो अहिछत्र है कुषाण काल में एक विकसित नगर की भूमिका में आ चुका था। और क्यों? क्योंकि उसके चारों ओर एक हमें दीवार देखने को मिलती है। 350 से 750 के बीच में मंदिरों का निर्माण हुआ। अर्धवृत्ताकार मंदिर के यहाँ पर साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। रामगंगा नदी के किनारे स्थित यह नगर महाभारत काव्य में अपनी रणनीतिक उपस्थिति भी दर्शाता है। आधुनिक शोधों एवं उत्खनन की दृष्टि से देखा जाए तो अहिछत्र कुषाण काल से गुप्त काल के बीच में एक समृद्ध नगर था और रामगंगा के माध्यम से गंगा के तटीय नगरों से इसका व्यापार होता था। चित्रित धूसर मृदभांड की समृद्ध परंपरा के साथ यह एक प्रमुख लौह स्थल था। देखिए, मैंने आपको छोटा सा वीडियो इसलिए बनाया है और ये मात्र आ, मैं आपको 10 वीडियो में ये पूरे नगर कंप्लीट करा दूंगा। यहाँ से प्रश्न पूछे जाने की संभावना है। अब आपको देखिए, मैं आपको प्रश्न देता हूँ, वो आप नोट कर लीजिएगा। ठीक है, उसे आपको 200 शब्दों में लिखना है, ध्यान रखना किसमें, 200 शब्दों में आपको अहिछत्र और आपका <coughs> हस्तिनापुर, इन दोनों को लिख करके मुझे मेरे नंबर WhatsApp eight six zero four nine eight seven eight one six पर आप भेज सकते हैं। साथ ही हमारी UPPCS MAINS की टेस्ट सीरीज स्टार्ट हो चुकी है, आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक दे रखी है, वहाँ से उसे ज्वाइन कर, कर सकते हैं। और हम एक उच्च स्तरीय आपका मूल्यांकन करते हैं ताकि आपको ये मालूम पड़ सके कि आपकी बेसिक कमजोरियाँ कहाँ पर हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।